हेलो एवरीवन, टोटो बंदर को खरीदा जाता है। आज हम टोटो के एडवेंचर्स के बारे में बात करेंगे। The adventure of Toto, इसकी समरी मैं आज आपको Hindi में बता रही हूँ। यहाँ पर वर्णनकर्ता जो है लेखक के दादा ने किसी तांगे वाले से एक बंदर खरीदा, उसके इसके लिए पाँच रुपये चुकाए गए और यह टोटो था। दादा ने इसे अपने निजी चिड़ियाघर में रखने के लिए खरीदा था। टोटो एक सुंदर बंदर था। उसकी चमकती आंखों में शरारत थी और उसके मोतियों के जैसे सफ़ेद दांत थे। उसके हाथ सूखे हुए थे, उसकी उंगलियां तेज़ थीं, उसकी पूंछ तीसरे हाथ का काम करती थी। टोटो को एक अनजान जगह पर रखा जाता है। वर्णनकर्ता की दादी बात का बतंगड़ बना देती थी जब उसके दादा अपने चिड़ियाघर में एक नया जानवर डालते, इसलिए टोटो को एक अनजान जगह पर रखा गया। यह एक छोटी सी अलमारी थी। यह वर्णनकर्ता के बेडरूम में खुलती थी। टोटो को एक खूंटी के साथ बांध कर के रखा जाता था। टोटो की शरारतें कुछ घंटों पश्चात वर्णनकर्ता ने अपने बेडरूम में एक परिवर्तन पाया। टोटो ने दीवारों से सजावटी कागज़ हटा दिया था। उसने खूंटी को भी खींचकर निकाल दिया था। उसने वर्णनकर्ता के स्कूल ब्लेजर को भी फाड़ दिया था। टोटो की शरारतों से दादा को चैन मिलता था। टोटो को नौकरों के कमरे में भेज दिया जाता है और टोटो को एक बड़े पिंजरे में स्थानांतरित कर दिया गया। यह नौकरों के क्वार्टर में था। वहाँ पर दादा के अन्य जानवर प्यार से रहा करते थे। एक कछुआ, दो खरगोश, एक गिलहरी, एक पालतू बकरी थी। बंदर ने इन्हें शांति से सोने नहीं दिया। दादा को देहरादून छोड़ना था। उसे सहारनपुर से अपनी पेंशन लेनी थी। टोटो दादा के साथ छिपकर यात्रा करता है। दादा ने काले रंग के मोटे कपड़े का एक बड़ा थैला लिया। उसने टोटो को इसमें डाल दिया। टोटो इस थैले से अपने हाथ बाहर नहीं निकाल सका। यह उसके लिए इतना मजबूत था कि वह दांत से इसे काट नहीं सकता था। टोटो सहारनपुर तक इस थैले में रहा। दादा रेलवे स्टेशन से बाहर आ रहा था। टोटो ने गेट पर टिकट कलेक्टर की तरफ दांत निकाले। टिकट कलेक्टर हैरान रह गया। उसने दादा को बताया कि उसके पास एक कुत्ता है, इसलिए उसे इस कुत्ते का तीन रुपये किराया देना होगा। बेकार में दादा ने बहस की कि टोटो कुत्ता नहीं था, उसके पास उसका पालतू कछुआ भी था। इसलिए उसने टिकट कलेक्टर से पूछा कि उसे उसके लिए कितने पैसे देने होंगे। टिकट कलेक्टर ने कहा कि यह कुत्ता नहीं है, इसलिए उसके लिए उसे कुछ भी देना नहीं होगा। अंत में टोटो को घर में स्वीकार कर लिया जाता है। आखिरकार टोटो को घर में स्वीकारा गया और दादा ने टोटो को घुड़साल में एक आरामदायक जगह दे दी। वहाँ पर टोटो को परिवार की गधी नाना एक साथी के रूप में मिल गई, परंतु टोटो ने उसे तंग करना जारी रखा। वे कभी मित्र नहीं बन सके और फिर से टोटो की शरारतें शुरू हो गई।
सर्दियों में दादा ने टोटो को गर्म पानी का एक बड़ा कटोरा नुमा बर्तन दिया। यह उसके नहाने के लिए था। टोटो इस बर्तन में बैठ जाता, फिर वह अपने शरीर पर साबुन लगाता और पूरे शरीर पर रगड़ता। जब पानी ठंडा हो जाता तो वह इसमें से बाहर आ जाता। तब वह रसोई की आग के पास चला जाता। वहाँ वह अपने आप को गर्म करता। यदि कोई उस पर हंसता तो वह नहाने से मना कर देता। टोटो ने लगभग अपने आप को जीवित उबाल लिया। एक बार टोटो ने स्वयं लगभग जीवित ही उबाल लिया। आग पर रसोई घर की एक बड़ी केतली थी। यह चाय उबालने के लिए थी। टोटो ने ढक्कन हटाने का निर्णय किया। उसने नहाने के लिए गर्म पानी पाया। वह अंदर गया, तभी पानी उबलने लगा। टोटो ने स्वयं को थोड़ा सा ऊपर उठाया, परंतु वह फिर बैठ गया। उसने कूदना जारी रखा। दादी वहाँ आई। उसने उसे केतली से बाहर निकाल दिया। इस प्रकार से टोटो की सारी शरारतें जारी रहती हैं और हमेशा वह शरारतें करता रहता है। वह वस्तुओं के चिथड़े कर देता। उसने वर्णनकर्ता की चाची के कपड़े फाड़ डाले। एक दिन वर्णनकर्ता ने टोटो को खाने की मेज पर चावल खाते देख लिया। दादी चिल्लाई। टोटो ने उस पर प्लेट फेंक दी। लेखक की एक चाची आगे दौड़ी। टोटो ने उसके चेहरे पर पानी का एक गिलास फेंक दिया। जब दादा आया तो टोटो हाथ में पुलाव की प्लेट के साथ बाहर दौड़ गया। वह कटहल के वृक्ष की टहनियों पर चढ़ गया। उसने प्लेट दादी पर फेंक दी जब वह उस पर चिल्लाई। टोटो को उसके पहले मालिक के पास भेज दिया जाता है। टोटो ने परिवार को काफ़ी हानि पहुंचाई। प्लेटें तोड़ दी गई, कपड़े, पर्दे, दीवारों के सजाने के कागज़ फाड़ दिए गए। परिवार यह सब कुछ सहन नहीं कर सका, इसलिए दादा ने केवल तीन रुपए में टोटो को तांगा चालक के पास वापस बेच दिया।